Be a part of powerful digital news network नवी मुंबई network तो सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाइने के लिए बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें तो चलिए समझते हैं ॡग्राफिक के माध्यम से कि पन्वेल में अब तक कितने कोरोना पोजितिब मरीज पाए गए हैं और क्या रहा पन्वेल का हाड़। किन शेत्रों में पाए गए कितने कोरोना पॉजिटिव बरीज और आक्टिव केसु की संख्या कितनी रही सबसे पहले कामोठे कामोठे में टोटल पॉजिटिव केसु की संख्या रही 79 और आक्टिव केसु की संख्या रही 38 खारगर में खुल 40 कोरोना पॉजिटिव मरीज अब तक पाए गए हैं, वही 27 आक्टिव केसों की संख्या है, न्यूपन वेल में 26 कोरोना पॉजिटिव मरीजों की संख्या है, वही आक्टिव केसों की संख्या 15 दर्स की गई है, कलंबोली में 19 कोरोना पॉजिटिव मरीज प पर अटके हुई है वहीं CISF की आखड़ों पर दसे दोड़ाई जाए तो कोल COVID-19 की positive cases की संख्या थी 11 और अभी फिलहाल आक्तिक cases यहां एक भी नहीं है तो चलिए आगे बढ़ते हैं ग्राफिक के माधन से समझने की कोशिश करते हैं कि किन शेत्रों से कोरोना positive मरीजों की discharge ह होने की संख्या दर्थ की गई है और कोरोना से मृत्यों का आखड़ा किन शेत्रों में कितना रहा बतादे के कामोठी वे अब तक सबसे अधिक पांच लोग कोरोना संक्रमित मरीजों की यहां पर मृत्ति हो चुकी है वहीं अभी भी यहां पर रिकवर्ट केसों की संख्या 26 बनी होई है जोकि सबसे अधिक है खालगर में एक व्यक्ति की कोरोना पॉसितिव होने के कारण मृत्य हो चुकी है वहीं अब तक यहां पर 12 लोग कोरोना मुक्त होकर डिस्चार्ज हो चुके है वहीं यहां से रिकवर्ट केसों की संख्या रही 10 कलमबोली में अब तक 4 ल बढ़कर 13 तक पहुँच चुका है पन्विल में अब तक 13 लोगों को कोरोना मुक्त करके डिस्चार्ज किया जा चुका है और CISF के कुल 11 जवानों को कोरोना मुक्त करके डिस्चार्ज कर दिया गया है